फिर से my smart study group daily static GK की वीडियो में, ठीक है, static GK की तीसरी वीडियो है ये आज हमारी। और चलिए बिना कोई टाइम वेस्ट करे पहले क्वेश्चन पे आते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है which gas is filled in party balloons. ठीक है, तो बलून्स में कौन सी गैस भरी जाती है? आप सभी को पता होगा, हीलियम भरी जाती है। ठीक है, तो हीलियम के बारे में जान लेते हैं। हीलियम क्या है? एक इनर्ट गैस है। ठीक है, अब ये बलून्स में क्यों भरी जाती है? बलून्स आपने देखा होगा वो बलून ऐसे ऊपर को उड़ते रहते हैं, ऐसा क्यों होता है? ठीक है, इसलिए इसलिए होता है क्योंकि इस गैस का जो लोएस्ट बॉइलिंग पॉइंट है, जितने भी एलिमेंट है ना हमारे पीरियोडिक टेबल में जो अर्थ में फाउंड हुए हैं, इनमें सबसे कम बॉइलिंग पॉइंट है इस गैस का, इसलिए ये फ्लोट करती है, लोएस्ट डेंसिटी। ठीक है, इस वजह से ये बलून्स में भरी जाती है और वो बलून फ्लोट करते हैं। ठीक है, कहाँ मिलती है ये? अर्थ के क्रस्ट से रिलीज़ होती है ये गैस। ठीक है, और जो हमारा सोलर सिस्टम है ना, जो हमारा स्पेस है, सन हो गया, सोलर सिस्टम में बाकी प्लैनेट्स हो गए, ये सब अबंडेंट हैं इसमें। ठीक है, बहुत unlimited amount of helium gas है, जबकि अर्थ में क्या है, अर्थ में इसकी शॉर्टेज है। ठीक है, तो ये एक कंसर्न है कि हम पार्टी बलून्स में भर के इनको ऐसे वेस्ट कर रहे हैं हीलियम गैस को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। First international cricket match was played between. तो सबसे पहला इंटरनेशनल क्रिकेट मैच, अंतर्राष्ट्रीय मैच कौन सी दो देशों के बीच खेला गया था? तो इसका करेक्ट आंसर है यूएसए एंड कनाडा। ठीक है, ये मैच हुआ था न्यूयॉर्क में, तो ये हुआ था 1844 में। ठीक है, तो न्यूयॉर्क में खेला गया था यूएसए एंड कनाडा। यहाँ दोनों देशों के झंडे भी हैं, आप इनको भी ढंग से ऑब्जर्व करिए क्योंकि फ्लैग्स भी हमें जानना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who was the first female जज ऑफ हाई कोर्ट? तो हाई कोर्ट की फर्स्ट फीमेल जज कौन थी? तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? इंदू चांदी। ठीक है, इंदू चांदी जी इंडिया की फर्स्ट फीमेल जज भी हैं। ठीक है, साथ साथ फर्स्ट हाई कोर्ट की फीमेल जज भी हैं। ठीक है, तो दोनों फीमेल जज के फर्स्ट होने के जो ऑनर हैं वो इनके पास हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। How many times India have won a gold medal in hockey in Olympics? तो हॉकी में इंडिया ने कितने गोल्ड मेडल जीते हैं? ठीक है, इस बार ब्रॉन्ज जीता था, तो टोटल आठ गोल्ड मेडल आज तक हॉकी में इंडिया की टीम जीत चुकी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। How many tiger reserves are there in India? तो इंडिया में कितने टाइगर रिजर्व्स हैं? तो इसका करेक्ट आंसर क्या है फ्रेंड्स? इसका करेक्ट आंसर है फिफ्टी टू। ठीक है, लास्ट जो ऐड हुई थी वो कौन सी है? रामगढ़ विषधारी, रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व, जो कि राजस्थान के बूंदी में है। ठीक है, बूंदी इन राजस्थान। अभी इंडिया में टोटल टाइगर पॉपुलेशन लगभग लगभग तीन हज़ार के आसपास है। ठीक है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। Which is the oldest IIT college in India? India में अभी तक का ओल्डेस्ट आईआईटी कॉलेज कौन सा है? ठीक है, इसमें कई लोग सोचते हैं आईआईटी रुड़की होगा। ठीक है, आईआईटी रुड़की जो है वो ओल्डेस्ट इंजीनियरिंग कॉलेज है। ठीक है, ओल्डेस्ट इंजीनियरिंग कॉलेज है, वो पहले आईआईटी रुड़की, आपको पता होगा उसका रुड़की का अलग एग्ज़ाम होता था, बाद में उसको आईआईटी में कन्वर्ट कर दिया गया है। जबकि सबसे ओल्डेस्ट कौन सा है वैसे? खड़गपुर। आईआईटी कॉलेजेस की बात करेंगे तो खड़गपुर है सबसे ओल्डेस्ट, ठीक है। रुड़की को बाद में चेंज कर दिया गया था, वो रुड़की कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग ऐसे हुआ करता था पहले से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which city is called the city of festivals. कौन सी सिटी को त्योहारों की सिटी कहा जाता है, ठीक है, सिटी ऑफ फेस्टिवल्स, तो कौन सी हो जाएगी? इसका आंसर है मदुरई, ठीक है। मदुरई में क्या होता है, बहुत ही फेस्टिवल्स को धूमधाम से मनाया जाता है, इसलिए इसको सिटी ऑफ फेस्टिवल्स भी कहा जाता है। अब आपको यहाँ पे कमेंट करके बताना है कि सिटी ऑफ पैलेसेस यानी महलों का शहर किसको कहा जाता है, ठीक है। पैलेस मतलब क्या होता है? महल। तो ये आपको कमेंट करके आंसर देना है मुझे, ठीक है। कमेंट में बताइए, जिसके भी आंसर सही होंगे मैं उन्हें लाइक कर दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which state will host the national games 2022, 2022 के नेशनल गेम। ये बहुत ही दुखद बात है कि नेशनल गेम्स को उतना इंकरेजमेंट हमारे देश में नहीं मिलता है। मेघालय इसका करेक्ट आंसर है। तो नेशनल गेम्स की क्या दिक्कत है कि नेशनल गेम्स में बहुत बार क्या होता है, स्टेट्स जो हैं इन गेम्स को करा ही नहीं पाते, ठीक है, फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट होते हैं, जबकि सेंट्रल गवर्नमेंट कहती है कि हम थर्टी परसेंट खर्चा उठाएंगे ये वो, ठीक है। अब ये इतने इंपॉर्टेंट क्यों, लगभग चौदह हज़ार एथलीट ऑफिशियल्स जितने भी इनके कोच होते हैं, बाकी एथलीट होते हैं, ये सब इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, तो ये बहुत बड़ा इवेंट होता है। और कई बार जो होते हैं देश इनको ऑर्गेनाइज ही नहीं कर पाते, ये पोस्टपोन होते ही रह जाते हैं। सॉरी देश कह रहा हूँ, मेरे मतलब स्टे स्टेट से, ठीक है, स्टेट्स इनको ऑर्गेनाइज नहीं कर पाते हैं, ये पोस्टपोन होते रहते हैं, तो बहुत ही बड़ा इश्यू है ये। क्वेश्चन नाइन देखते हैं, which planet in the solar system has highest density. Density मतलब क्या होता है, घनत्व, ठीक है, घनत्व बोलते हैं डेंसिटी को। तो सबसे ज़्यादा घनत्व सोलर प्लेनेट में किस, सोलर सिस्टम में किस प्लेनेट का है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, अर्थ का, ठीक है। जो हमारा अर्थ है इसकी डेंसिटी हाईएस्ट है, पूरे सोलर प्लेनेट में हाईएस्ट डेंसिटी है। अब आपको कमेंट करके बताना है कि लीस्ट डेंसिटी किसकी है, ठीक है। इसको थोड़ा सर्च करिएगा, नहीं मिलेगा तो मैं इसका आंसर पिन कर दूंगा कमेंट्स में, वहाँ से आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। कमेंट करिए, मैं फिर उसकी एक्सप्लेनेशन कल की वीडियो में दे दूंगा। क्वेश्चन नंबर टेन है, who was the first law minister of India. हमारे भारत के पहले लॉ मिनिस्टर यानी कि कानून मंत्री कौन थे, ठीक है। तो 1947 में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी, ठीक है, डॉक्टर बी आर अंबेडकर भी इनको बोलते हैं, बाबा साहेब अंबेडकर भी बोलते हैं, दोनों नाम से जाने जाते हैं ये। इन इनको बनाया गया था नेहरू जी के द्वारा लॉ मिनिस्टर, भारत के पहले लॉ मिनिस्टर। हालांकि इन्होंने 1951 में रिज़ाइन कर दिया था, क्यों? क्योंकि इनका एक बिल था जो कि पार्लियामेंट में अटक रहा था, स्टॉल हो गया था, ठीक है। उसको स्टॉल मतलब, स्टॉल का मतलब होता है रुक जाना, फंस जाना, ठीक है। तो आपको ये सब वर्ड्स भी पता होने चाहिए ताकि आप कॉम्प्रहेंशन कर सकें। तो एग्ज़ाम्स में क्या होता है कि एग्ज़ाम्स में हमें कॉम्प्रहेंशन का पार्ट आता है एक, ठीक है। तो कॉम्प्रहेंशन के लिए आपको उसको अंडरस्टैंड करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप कॉम्प्रहेंशन में जो पैराग्राफ दिया है उसको अंडरस्टैंड नहीं कर पाएंगे तो फिर आप उसके आंसर्स नहीं दे पाएंगे, ठीक है। अंडरस्टैंडिंग बहुत ज़रूरी है और अंडरस्टैंडिंग के लिए आपके पास रिसोर्सेज होने चाहिए। रिसोर्सेज से मेरा क्या मतलब है, रिसोर्सेज के मतलब साधन। अब साधन क्या है यहाँ पे, हमारे पास साधन है वोकेबलरी, ठीक है। तो हमारी वोकेबलरी जितनी अच्छी होगी उतना कंटेंट हम आ, हमारे पास होगा, उतना ही हमारी राइटिंग, रीडिंग जो भी होगी बहुत इंप्रूव हो जाएगी। तो आपको वोकेबलरी पे भी काम करना चाहिए। साथ साथ कभी भी डरना नहीं चाहिए, ठीक है। आप हिम्मत रखें, आप सब कुछ कर सकते हैं। बस सबसे बड़ी गलती बच्चे क्या करते हैं, वो हिम्मत नहीं करते और वो सोचते हैं कि सब कुछ जल्दी से हो जाए। तो एवरीथिंग टेक्स टाइम, ठीक है। तो हर चीज़ में टाइम लगता है। तो आपको इस बात को पूरा ध्यान में रखना है कि हर चीज़ में समय लगता है। तो आपको स्मॉल स्टेप्स लेने हैं, ठीक है। कभी भी ऐसी कोशिश नहीं करनी कि भाई बहुत बड़ी लीप मार लूँ, बहुत बड़ी जंप कर लूँ, ठीक है। लीप जंप करने वाले क्या होते हैं भाई, वो देखो जितना तेज़ तुम चलोगे ना तुम उतना जल्दी थकोगे। तो फास्ट चलने की कोशिश मत करो, ठीक है। रन स्लो गो फार, ठीक है। स्लो रन करो, दूर तक जाओ और लंबी कामयाबी हमें ज़रूर मिलेगी। तो लगातार मेहनत करनी है, ना कि कि एक दिन कर ली और दस दिन सो गए, ठीक है। तो उससे कोई फ़ायदा नहीं है। तो आपको क्या करना है, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक करो, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, ठीक है। सब्सक्राइब करने से बहुत इनकरेजमेंट मिलता है हमें, ठीक है। जब हम देखते हैं कि भाई सब्सक्राइबर्स भी बढ़ रहे हैं और हमारी वीडियो को पसंद भी किया जा रहा है, लाइक्स भी बढ़ रहे हैं, कमेंट भी आ रहे हैं, शेयर भी, आप इन्वॉल्व हो रहे हैं, ठीक है। कमेंट से पता चलता है कि इन्वॉल्वमेंट है आपका, ठीक है, आपको वीडियोस पसंद आ रही हैं। तो इतना सब करिए, सब्सक्राइब करिए। बाकी हम तो अपनी तरफ से फुल एफर्ट देंगे कि आप लोगों का सिलेक्शन ज़रूर हो, आपको इन वीडियो से कुछ अच्छा जानने को मिले, ठीक है। तो इसी नोट के साथ विदा कर लेता हूँ। कल फिर से मिलेंगे एक नए सेट ऑफ क्वेश्चंस के साथ जो कि बहुत इंटरेस्टिंग रहेंगे। Okay, thank you.